फ्रेंट्स आने वाले साल 2021 में आपके लिए क्या बेडर है वर्ट्प्रेस और ब्लॉगर चलो पता लगाते हैं दोस्तो लास्ट कुछ वीडियो में हम लोगों देखा किस तरह से ब्लॉगर.com के उपर में अकाउंट क्रियेट करते हैं किस तरह से हम लोग e-commerce के site के theme install करते हैं उसको promote किस तरह से कर सकते हैं लेकिन उसके बाद मुझे बहुत सारे questions आने लगे और उन questions में एक common question था और वो था blogger ही क्यों, wordpress क्यों नहीं, which one is better between blogger and wordpress दोस्तों ये question बहुत important है जब आप seriously blogging करना चाहते हो अगर आप अपना career शुरू करना चाहते हो as a blogger आपको ये समझना जरूरी है कि आपको कौन सा platform choose करना है blogger better है या फिर wordpress दोस्तों इस वीडियो में हम लोग ये समझना की कोशिश करेंगे दोनों platform को comparison करेंगे in terms of adsense कहां पर आप adsense के ज़्यादा पैसे कमा सकते हो हम लोग ये भी समझेंगे दोनों में से कौन सा platform better है जहां पर आप multiple plugins यूज़ कर सकते हो कहां पर आपको hosting और domain का expenses होंगे मतलब आपको minimum कितने पैसे खर्च करना है as a blogger इन दोनों platforms के उपर में और सबसे important दोस्तों कौन से platform के उपर में आप SEO कर सकते हो दोस्तों SEO important है ताकि आप blogger के थूँ या फिर wordpress के थूँ आप अपने blog को Google के उपर में rank करा हो so let's try to answer all this question और आपको एक बहतरिन से बहतरिन एक समझ आया जाए कि जहां से आप अपना career शुरू कर सकते हो so friends wordpress क्या है wordpress एक open source platform है जिसको आपको download करना है और अपने changes के सबसे अपने requirement के सबसे आप अपनी website बना सकते हो यह 2003 में launch हुआ था और उसके बाद से अब तक 38% का market cover कर चुका है दुनिया भर की जितने भी platforms है उसमें wordpress के platform के उपर बनने वाले website का percentage 38% है अगर आप blogging के हिसाब से सोचते हो तो blogging में 95% website जो है वो wordpress के उपर बनती है आप समझ सकते हो दोस्तों कि अगर हम लोग market share के सबसे comparison करें तो wordpress blogger से definitely better है so friends what is blogger blogger is google's developed software or platform you can say that और उस platform के उपर में free domain और hosting service आपको provide की जाती है blogger.com के उपर में अगर आप blogging या website बनाना चाहते हो तो आपको उनका blogging name जो है blogspot.com यह आपके domain के साथ में attach रहेगा इसका total market share जो है 1.6% का है तो आप compare कर सकते हो एक साथ में 95% का market share और दूसरी तरफ है 1.6% का market share wordpress और blogger का difference यहाँ पे समझ में आ जाता है friend दोनों में से कौन सा easy to use platform है blogger.com के उपर में within few minutes आप जाकर website create कर सकते हो उसको download कर लोगे आप freely आप उस platform के उपर में drag and drop का solution यूज़ करके आराम से website create कर सकते हो और non-technical person like me भी इसके उपर में video बना सकता है इसके साथ साथ दोस्तों दोनों में से अगर मैं compare करूँ तो winner कोन है तो मैं यहाँ पर दोनों को equal marks दूँगा next point है दोस्तों कौन सा platform आपको ownership प्रोवाइड करता है blogger.com आपको ownership नहीं प्रोवाइड करता है दोस्तों वहाँ पे आपको थोड़े restrictions हैं जैसे के blogger.com के उपर में जब भी आप blog free में जब initially काम करना शुरू करोगे तब आपके साथ अपने डोमें नेम के साथ में blogspot.com ये डोमें नेम हमेशा associated रहेगा अगर आप डोमेंग चेंज भी कर लोगे hosting चेंज नहीं कर पाऊगे अगर in future आप चाहोगे कि मैं hosting इस host provider से दूसरे hosting provider के पर लेके जाऊं तो ऐसी situation में आपने जो भी काम किया है वो काम आपका loss होने के chances है WordPress में ऐसा नहीं है WordPress में आपका डोमेंग जो है वो तो आप कोई भी purchase कर से हो hosting service जो है जब चाहे आप change कर सकते हो क्योंकि उसका backup वो हमेशा आपके पास मेरता है उस backup को आप कहीं पर भी install कर लिजे दोस्तों ताके आपकी website हमेशा live रहे और आपने जो भी काम किया है वो consistently आपको result देता रहे और आपकी ranking भी improve होती रहे तो दोस्तों ownership में compare करें तो definitely winner जो है वो WordPress है तो फ्रेंट चलो important factor look and layout के बारे में बात करते हैं blogger.com की उपर का look जो है वो inbuilt themes के उपर से जाता है आप external theme भी install कर सकते हो लेकिन उसका layout में आप changes नहीं कर सकते हो layout का जो color combination है या फिर उसका structure जो होता है completely वो same ही रहता है लेकिन WordPress में आप हजारो themes में से एक theme choose कर सकते हो और उन themes को paid या free install कर सकते हो और specifically उसका layout भी change कर सकते हो दोस्तों layout जो है वो definitely आप अपने हिसाब से बना कर उस website को और बहतरिन कर सकते हो so मेरे हिसाब से यहाँ पर में जो winner है वो है WordPress of course so आगे है security and safety दोस्तों security and safety के जब बात आती है तो blogger.com के security और safety दुनिया की number one company लेती है वो है Google दोस्तों Google का platform के वज़े से Google के backup के वज़े से आपकी website या भी blogging site की security या safety और https का जो S होता है उसको SSL certificate करते हैं यह सब चीजे आपको free of cost Google की तरफ से मिलती है तो security किंचिता नहीं है लेकिन WordPress के उपर में security आपको करनी होती है दोस्तों आपको extra tool purchase करने होते हैं आपको SSL certificate भी आपको extra purchase करना पड़ता है तो आपको यहां पर extra खर्चा करना होता है उसके अलावा उसका backup या फिर updates की जिविदारे भी आपकी बनती है तो यहां पर थोड़ा सा dice ही हो सकता है लेकिन अगर आप ख्याल रखोगे मुझे पता है आपका रखोगे अपनी website का ख्याल तो कोई problem नहीं है दोस्तों दोनों की security भी मैं तो गर comparison करूँ तो equal marks दोगा Now support and platforms दोस्तों यह मेरा personal favorite है क्योंकि इस से जुड़ी हुए है दो चीजे एक तो है SEO और दूसरा है plugins दोस्तों अगर blogger.com की बात करें तो SEO के लिए आपको blogger की तरफ से या फिर Google के तरफ से आपको एक meta title, meta description तरह के 2-3 features आप add कर सकते हो उसमें और अपनी keywords का analysis करके research करके उस blog को आप rank कराने के कोशिश कर सकते हो लेकिन वहाँ पे कोई भी extra plugins आपको नहीं मिलते जिस जो आपको help करे आपके SEO का performance बढ़ाने के लिए या फिर आपको अगर website का appearance चेंज करना हो speed बढ़ानी हो तो plugins आपके लिए अवालेबल नहीं है blogger.com के उपर में लेकिन दोस्तों WordPress में हैं आपके पास में हजारो plugins availability दोस्तों कोई भी एक plugin आप चूज कर से हो तो जैसे हैं Yoast SEO या फिर rank math जो आपको help करते हैं आपके website का SEO बढ़ाने के लिए या फिर SEO का analysis आपको proper तरीके से बताता है Yoast SEO और उसके सबसे आप अपने साइट पर उपर काम करते हो और इंप्रूमेंट लाते हो इसके अलावे बहुत सारे plugins है दोस्तों जो plugins आपको help करते हैं आपकी speed बढ़ाने के लिए आपका appearance change करने के लिए So you can use n number of plugins at WordPress website but there is no not even single plugin available for blogger.com तो यहाँ पर माइं मांग्स दोंगा definitely WordPress को So friends let's discuss the most important part that is investment blogger.com के उपर में या फिर WordPress के उपर में हमारा खर्चा कितना हो सकता है कितनी investment करनी है तो उसके लिए मैंने एक table बनाया है और वो table मेरे blogging page के उपर में तो आपको blogging site पर ले चलता हूँ So friends यह है blogspot versus WordPress का एक blog digitalguru sanjak.com आप जाके detail में पढ़ सकते हैं जिनको भी questions है और भी वो यहां पर आके आप अपने questions के answer पा सकते हो यही पर आप अगर scroll down करोगे तो एक important comparison है जो है yearly investment का इस yearly investment के parameters है कुछ जो है hosting on domain SSL certificate plugins themes इनका अगर आप overall खर्चा दिखोगे दोस्तों तो यह है 2.89 hosting का domain अगर लेते हो hosting लेते हो जहां तो उसके साथ में आपको domain का और SSL आपको free मिलते हैं 2.89$ के साथ में इसका link भी दिया है दोस्तों यहां पर आप इस link से जाकर आप अपना hosting यहां से purchase कर सकते हो तो total investment WordPress के उपर में 4,997 का होता है एक साल के लिए और blogger का अगर आप own domain लेना चाहते हो क्योंकि hosting और SSL certificate तो free में आता है लेकिन own domain का खर्चा 1.2$ है और yearly खर्चा आपका जो होगा 1,000 रुपीज के आसपस का अब दोस्तों आपको decide करना है आपका budget कितना है और आपके future plans क्या है उसके साब से आपको decision लेना है कि कौन से platform के उपर में आपको blogging site शुरू कर गी है Finally last but not least that is AdSense AdSense का approval आपको blogger.com के उपर में या फिर wordpress.com के उपर में भी मिल सकता है blogger.com के उपर आपको पैसे खर्च करने की investment करने की ज़रूत नहीं है initial phase में लेकिन wordpress के उपर में definitely आपको कुछ investment करने की ज़रूत है Now ball is in your court आपको decide करना है कौन सा platform आपके लिए better है So friends अब time आ गया है conclusion का conclusion भी एक बार हमारे site के उपर में देखते हैं वहाँ पर मैंने एक table बना के रखा है ताकि हम लोग उन्हें जो भी point अब तक discuss किये है उसका एक review हो जाएगा और आप अपना decision लेने के लिए ready हो जाओगे So friends यह रहा conclusion यहाँ पर आपको एक complete understanding आ जाएगे जहाँ पर आप समझ सकते हो कि आपको कौन सा version blogging के लिए use करना है wordpress use करना है या फिर blogger easy to use platform में अगर हम लोग देखे तो दोनों जो है winner है ownership of site अगर हम लोग choose करें तो वहाँ पर wordpress winner है enabling control की बात जब बात आती है तब हम लोग wordpress को ही winner बना रहे हैं यहाँ पर look and layout जो है वह मेरी साबसे blogger के उपर में limited access होता है layout के उपर लेकिन wordpress के उपर में maximum होता है इसलिए यहाँ पर wordpress again winner है safety security की बारे में दोनों भी आपको winner बोलना पड़ेगा यह wordpress में आपके हाथ में control है blogger के उपर में google के हाथ में control है तो दोनों winner है यहाँ पर support from platforms यहाँ पर limited मिलता है क्योंकि यहाँ पर plugins नहीं है दोस्तो लेकिन wordpress में आपको maximum support मिलेगा plugins धेर सारी plugins available रहेगी और future prospect जो है अगर आप future के सबसे blogging में अपना career करना चाहते हो तो definitely blogger is not a good option यहाँ पर limited version से आप अगर शुरुआत करना चाहते हो तो आप blogger के साथ शुरुआत कर सकते हो लेकिन long term के लिए आपको wordpress ही चूज करना है friends end करने से पहले आपके लिए एक important tip दोस्तो जब भी मैं blogger.com के उपर में blogging करता हूँ तो मेरा focus यह रहता है कि जो wordpress के उपर में मेरे blogs है wordpress के उपर में कई सारे blogs है मेरे मैं उन blog के लिए backlinks create करता हूँ blogger.com के उपर में वो किस तरह से और वो क्यों दोस्तो blogger.com के उपर में जब ही आप backlinks create करते हो blogger.com google की site होने कारण उसका d.a.p.a बहुत हाई होता है तो आपके जो भी blogs आप लिखते हो blogger.com के उपर में वो rank होने के chances जादा होता है तो wordpress की जो important blogs होता है उनीका theory उनीका synopsis मैं blogger.com के उपर में लिखता हूँ और वहाँ से मैं link देता हूँ wordpress के blog की तो इसके वज़े से मेरा traffic flow होता है blogger.com to wordpress और ultimately मुझे benefit मलता है wordpress.com के उपर में तो इस तरह से मेरा purpose होता है दोस्तों कि यह free में available है तो free black links मुझे blogger.com के उपर से मिल सकती है और backlink आप सब लोग को पता है बहुत जरूरी होता है जब आप blogging कर रहे हो या फिर ranking कर रहे हो तो दोस्तों यह tip आप utilize किजिए और दोनों site पर काम करना शिरू किजिए So friends I hope मैंने आपकी थोड़ी से help कियोगी decide करने में blogger करना है या फिर wordpress अगर decision हो चुका होगा तो आपको दूसरा task करना है वो है मेहनत, मेहनत किजिए आप definitely अच्छे blogger बन जाओगे इसके अलाव भी आपके कोई questions होगे दोस्तों आप मुझे comment box में जाके पूछ सकते हो और जिन्होंने अभी तक subscribe नहीं किया है उनको subscribe करना है जिन्होंने कर दिया है उनको share करना है अपने friends के साथ में ताके उनको भी पता चले करना क्या है जिन्मेगे में सो दोस्तों next video के लिए मिलते हैं हम लोग कुछिश करेंगे कि wordpress के उपर में blog हो और तब तक के लिए thank you very much see you soon